तो देखिये आज हम करने वाले हैं क्लास एट का चेप्टर नमबर नाइन ग्रामीर एवं सहरी प्रसासन तो इससे संबंदित जो भी प्रस्ण होंगे इस चेप्टर में वो सभी आज हम कर लेंगे ठीक है तो चेप्टर आप लोगों ने पढ़ी लिया था अब चलिए करते है इसके कोश्यन आंसर कोश्यन वन देखिये पंचायती राजविवस्था को किस संविधान संसोधन विधियक के अंतरगत अपनाया गया है तो जिसे हम ग्रामीर स्वसाशन के नाम से भी जानते हैं तो इसे 73 संविधान संसोधन के अंतरगत अपनाया गया है अगला देखें पंचायती राज व्यवस्था ग्यारवी अनुसूची के त्री इस्तरिय धाचे में कितने विश्यों को समलित किया गया है तो देखिए 29 विश्यों को यहां शामिल किया गया है नेक्स्ट देखिए कोशे नमबर 3 है ग्राम पंचायत के मुख्य अधिकारी होते हैं कौन कौन होते हैं तो यहां पर सरपंच होता है ग्राम विकास अधिकारी होता है यानि VDO, Village Development Officer, ठीक है, तो ग्राम पंचायत के जो मुख्य अधिकारी होते हैं, सरपंच होता है और VDO होता है Next दीखिए, Question No.4, पंचायत समिती के मुख्य अधिकारी कौन से होते हैं, जहां हमने देखा, ग्राम पंचायत में सरपंच है, ग्राम विकास अधिकारी है ठीक है, एक्राम में यदि Question पूछा जाए, तो फटाफट से आपको आंसर देना है, सरपंच जो है, अधिकारी किस के अंतरगत आता है, ग्राम पंचायत के अंतरगत उसी तरीके से पंचायत समती के जो मुख्य अधिकारी हैं, वो कौन हैं, एक है प्रदहान और दूसरे हैं खंड विकास अधिकारी, BDO, Block Development Officer जिला परिशद के मुख्य अधिकारी कौन से हैं, तो यहां पर आंसर रहेगा सही, जिला प्रमुक होता है और मुख्य कारिकारी अधिकारी इसमें होते हैं, ठीक है पंचायती राज के त्री इस्तरिय ढाचे में मन रेगा कारिक्रम का क्रियान वयन एवं रोजगार उपलब्द करना किसका कार्य होता है तो यहां पर ग्राम पंचायत का ये काम होता है कि मन रेगा कारिक्रम को क्रियान वित करना और रोजगार उपलब्द कराना सरपंचों, पंचायत समिती सदस्यों और जिला परिशद सदस्यों वा जिला परिशद सदस्यों यहां दो बार लिख दिया गया है दुबारा से देखिए सरपंचों, पंचायत समिती सदस्यों वा जिला परिशद सदस्यों में समन्वे करना किसका कार्य है यानि इनको जोडने का काम कौन करता है तो इनको जोडने का काम पंचायत समिती करती है Q8 देखिए पंचायती राज में जन्म म्रत्यू एवं विवाह पंजी करन का कार्य किसका है तो देखिए पंचायती राज का जो त्री इस्तरिय धाचा है तो जिसमें हमें पता है ग्राम पंचायत होती है पंचायत समिती होती है और जिला परिशद होती है तो इन तीनों में से किसका काम है जन्म म्रत्यू एवं विवहा पंजी करन का कार्रे तो यहां बर ग्राम पंचायत का काम होता है देखिए ग्राम पंचायत के दो महत्वपू कारे जो हैं वो आप याद रखें जन्म म्रत्यु एवं विवहापंजी करन करना और दूसरा जो मन रहेगा कारे करम है उसको क्रियानवित करना लोगों को रोजगार उपलब्द करवाना इसके अलावा भी कई कारे हैं जैसे कि काउं में स्वच्चता पेजल इसकी विवस्थ अर्फाकर ना ग्रामि सप्षकों की ःजो है वह रखर खाव करना बहुत सारे कारे हैं लेकिन दो इंपोर्टेंट कारे याद रखेंगे। नेक्स्ट देखें ग्राम पंचायत किस से मिलकर गठित होती है किस से बनती है ग्राम पंचायत तो ग्राम पंचायत बनती है बार्ड पंचों से उप सरपंच और सरपंच ठीक है तो ये मिलकर जो है ग्राम पंचायत गठित करते है ग्राम पंचायत का चुनाव कौन संपन करवाता है तो राज्य चुनाव आयूग ग्राम पंचायत का चुनाव संपन करवाता है अगला दिखिए question 11 है पंचायत का कारेकाल कितना होता है तो यहाँ पर 5 वर्ष का होता है इनका कारेकाल और अब इस्वाज प्रस्ताव द्वारा समय से पहले भी हटाया जा सकता है ठीक है ग्राम पंचायत की बैठक एक महा में कितनी बार होती है तो एक महा में कम से कम दो बैठक का होना अनिवार रहे है ग्राम पंचायत में सरकारी कागजातों के रिकॉर्ड को रखना बैठक की कारवाही को लिखना किसका कारे है ग्राम पंचायत में जो सरकारी कागजात है उनका रिकॉर्ड रखना और बैठक की कारवाही को लिखना किसका काम है तो देखिए यहाँ पर गौर्मेंट के द्वारा ही भेजा जाता है सचिव तो इस सचिव का ही काम होता है इन सभी कागजातों को रिकॉर्ड रखना और बैठक की कारवाही को लिखना किसका कारे होता है सचिव का ग्राम पंचायत अथा जिला परिशत को जोड़ने वाली कड़ी कौन सी होती है तो यहाँ पर बिल्कुल निमनिस्तर पर ग्राम पंचायत है और तिरिस्तरिय धाचे में सबसे उपर है जिला परिशत तो बीच में जो जोड़ने का काम करती है वह है पंचायत समिती Q15 देखिए पंचायत समिती के पदेन सदस्य कौन होते हैं तो हमने बात कर ली थी कि पंचायत समिती के जो पदेन सदस्य हैं वह एक प्रधान है और एक बीडियो है घंड विकास अधिकारी पंचायत समिती सदस्य के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए पंचायत समिती सदस्य के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए तो न्यून्तम 25 वर्ष होनी चाहिए ठीक है तो यहाँ पर चाहे ग्राम पंचायत हो पंचायत समिती हो जिला परिशद हो तो यहाँ पर उम्र जो है वह है न्यून्तम 25 वर्ष ही निर्धारित की गई है पंचायत सम्ति के सदस्यों का कारेकाल कितने वर्ष का होता है तो देखिए पांच वर्ष का होता है पंचायती राज विवस्था की सीर से स्तर की संस्था कौन सी है तो सबसे उच्छे स्तर पर जो संस्था है पंचायती राज विवस्था में तो यहां पर है जिला परिशद नेक्स्ट देखिए कुश्यन 19 जिला परिशद के सदस्य कौन से होते हैं जिला परिशद के सदस्य कौन होते हैं तो इसमें पंचायत समितियों के प्रधान जिले से निर्वाचित बिधान सभा सदस्य जिले से निर्वाचित लोक सभा एवम राज्य सभा सदस्य और प्रतेकवाड से निर्वाचित सदस्य तो यहाँ पर बहुत ध्यान देने की जरुरत है कि यहाँ पर जिले से निर्वाचित विधान सभा सदस्य है और जिले से निर्वाचित लोक सभा एवम राज्य सभा सदस ठीक है तो ये याद रखें जिला प्रमुक तथा उप जिला प्रमुक का चुनाव कौन करते हैं जिला प्रमुक और उप जिला प्रमुक का चुनाव कौन करते हैं जिला परिशद के निर्वाचित सदस्य मिलकर जिला प्रमुक और उप जिला प्रमुक का चुनाव करते हैं जिला प्रमुक की सहायता के लिए राज्य सरकार द्वारा किस व्यक्ति की न्युक्ति की जाती है तो यहाँ पर मुख्य कारेकारी अधिकारी की न्युक्ति की जाती है ठीक है तो देखिए यहाँ पर question answer बिल्कुल factual है और आप लोगों ने chapter जब पढ़ा था मैंने आप लोगों को पढ़ाया था तो वहाँ आपको यह सारी चीज़े समझाई थी ठीक है तो यदि किसी बच्चे को यहाँ समझ में नहीं आ रहा है तो करप्या करके आप लोग जो है वो chapter को दुबारा से पढ़ें नेक्स्ट देखिए question 22 पंचायती राज की आधार बुद्शंस्था कौन सी है देखिए पंचायती राज आप बोलें या ग्रामी स्वसासन बोलें एक ही बात है पंचायती राज की आधार बुद्शंस्था कौन सी है तो वह है ग्राम सभा ग्राम सभा के सदस्य कौन होते हैं ग्राम सभा के सदस्य कौन होते हैं तो जिनकी भी उम्र 18 वर्स से अधिक है उस गाउं के निवासी मतदाता वो सभी ग्राम सभा के सदस्य होते हैं ग्राम सभा की बैठक कितनी बार बुलाई जानी आवश्यक है तो हर तीन महिने में एक बैठक जो है वो बुलाई जानी आवश्यक है और वहीं पर यदि हम बात करें ग्राम पंचायत की तो ग्राम पंचायत की 15 दिन में एक बार बुलाई जाती है पंचायत समिती की महीने में एक बार बुलानी पड़ती है और जिला परिश्यक की तीन महा में एक बार बुलाई जानी आवश्यक है ठीक है तो ये चारों ही ध्यान में रखें अगला देखिए राजिस्थान में पहला ग्राम नियायले कहां खोला गया ये कुशन आया हुआ है एक्जाम में राजिस्थान में पहला ग्राम नियायले कहां खोला गया तो वह खोला गया जैपुर जिले के बसी में ग्राम न्यायले एक्ट 2008 के तहट ग्राम न्यायलों के स्थापना क्यों की गई तो इनकी स्थापना जो है ग्रामीन शेत्रों में ग्राम पंचायत इस्तर पर सीग्र एवं सुलब न्याय दिलाने के लिए की गई Q27 है सहरी प्रशाशन के कितने रूप होते हैं तो यहाँ पर तीन रूप होते हैं नगर निगम, नगर परिशद और नगर पालिका नगर निगम किसे कहते हैं नगर निगम किसे कहेंगे तो ऐसे बड़े शहर जहां पर जण संख्या 5 लाग से अधिक हो तो ऐसे जो हैं शेत्रों को क्या कहेंगे नगर निगम कहेंगे ठीक है ऐसे शहरों को क्या कहेंगे नगर निगम अगला देखिए नगर परिशद किसे कहते हैं नगर परिशद किसे कहते हैं तो जिन शहरों की जन संख्या एक लाग से जादा हो और पांच लाग से कम हो तो ऐसे शहरों को कहा जाएगा नगर परिशद जिन शहरों की जन संख्या एक लाग से जादा और पांच लाग से कम तो ऐसे शहरों को हम नगर परिशद कहेंगे वहीं तीसरा है देखिए नगरपालिका तो नगरपालिका किसे कहते हैं? ऐसे सहर जहां पर जन संख्या 15,000 से 1,000,000 तक के बीच में होती है 15,000 से अधिक और 1,000,000 से कम ठीक है? तो हमने जो है वो तीनों को पढ़ा जिसमें जिनकी जो जन संख्या है 5,000,000 से अधिक है तो ऐसे शहर क्या कहलाएंगे? नगर निगम और 1,000,000 से 5,000,000 तक है तो वो कहलाएंगे नगरपालिका जो है ऐसे शहरों को कहेंगे जहां की जन संख्या 15,000 से 1,000,000 तक के बीच में होती है बार्ड किसे कहते हैं बार्ड किसे कहेंगे तो देखिए शहर को अलग-अलग शेत्रों में जब बार्ड दिया जाता है तो उन्हें हम बार्ड कहते हैं नगर निगम का अध्यक्ष कौन होता है तो इसका जो अध्यक्ष है वह महापोर कहलाता है तो उस अध्यक्ष को कहेंगे हम सभापती नगर परिशद के अध्यक्ष को क्या कहेंगे सभापती नगर पालिका बोर्ड का अध्यक्ष क्या कहलाता है नगर पालिका अध्यक्ष जो है वह क्या कहलाएगा तो यहां नगर पालिका में जो अध्यक्ष है वह नगर पालिका अध्यक्ष ही कहलाएगा ठीक है याद रख कि नगर निगम जो है उसके अध्यक्ष को महापोर कहेंगे जो की नगर का प्रथम नागरिक होता है और नगर परिशद उसके अध्यक्ष को कहेंगे सभापती वहीं पर नगर पालिका का जो अध्यक्ष है वह है नगर पालिका अध्यक्ष ही कहलाएगा चोहत्तरवे सम्विधान संसोधन के अनुसार शहरी संस्थाओं के चुनाव में महिलाओं के लिए कितना आरक्षन है चोहत्तरवे सम्विधान संसोधन किसकी बात करता है शहरी प्रशाशन की वही 73 सम्विधान संसोधन हमने क्या देखा ग्रामीन प्रशाशन की तो यहां तरवे सम्विधान संसोदन की अनुसार सहरी संस्थाओं के चुनाब में महलाओं के लिए कितना आरक्षण है? एक तिहाई, ठीके? कितना आरक्षण है? एक तिहाई सहरी संस्थाओं में अनसूचित जाती अनसूचित जन जाती और अन्य पिछडे वर्ग के लिए इस्थानों का आरक्षण कितना किया गया है तो यह जनसंख्या में उनके अनुपात के अनुसार किया गया है वहीं पर देखिए राज्य स्थान में जो महलाओं का आरक्षन है वह कितना कर दिया गया है 50 प्रतिशत ठीक है और जो यह SCST है इनको जनसंक्या के अनुपात में जो है वो आरक्षन मिलता है और जो OBC है उनको राज्य विधान मंदल की इच्छा पर जो है वो आरक्षन मिलता है सहरी संस्थाओं के अनुवार्य कार्य कौन से हैं सहरी संस्थाओं के बहुत सारे कार्य होते हैं जिसमें से जो महतपुन कार्य है वह है सुद्ध जल विवस्था रोशनी एवं सफाई दमकल विवस्था जन्म म्रत्यू पंजी करन हमारे देश में किस समविधान संसोधन विदियक ने पंचायती राज विवस्था को अपनाया है किस समविधान संसोधन ने अपनाया है तो मैंने आपको बताया था 73 समविधान संसोधन पंचायती राज विवस्था या ग्रामीन स्वसाशन और 74 वा समविदान संसोधन शहरी प्रशाशन ठीक है नगर निगम के बार्ड का निर्वाचित प्रतिनिधी क्या कहलाता है तो क्या कहलाएगा पार्शद कहलाता है ग्राम पंचायत का मुखिया क्या कहलाता है तो हमने देखिए लास्ट वीडियो में बात कर ली थी ग्राम पंचायत का मुखिया क्या कहलाएगा तो वह कहलाएगा सरपंच नेक्स्ट देखे पंचाय समिती का मुखिया क्या कहलाता है तो ये रिवीजन है प्रधान कहलाता है वहीं पर जिला परिशद का मुखिया क्या कहलाता है तो वह कहलाता है जिला प्रमुख तो चलिए यहाँ पर 42 कुशन जो है वो इस चैप्टर में से निकल कर आए हैं और यह सभी इंपोर्टेंट हैं आपको याद भी करने जरूरी है तो चलिए मिलते हैं नेक्स चैप्टर में थेंक यू